सब के घर से घी तेल आया जयान दिजिए रहान नगर बसन घरत तेला और बाणी पूँच कीन कप खेला सब के घर से तेल कपड़े आये तो अनुवान जी ने सोचा सब कोई परसाद देना चाहिए सब के घर से वंडारे में कुछ नहीं आया दक्ष्णा नहीं आया तो बिवीसन को परसाद नहीं देंगे हरी प्रेलाज जी जब गोल का लेकर के बैठी बन्दू तो भगवान की प्रेणा से हवा तेज चली और तेज हवा चली तो अगनी भी तेज जली होलका लेकरकर बैठी थी वह जल करकर रागो रही दोड़कर हवाने महारा तेज लकी से चदरिया को पुड़ाया और प्रहलाजी को लपेट लिया प्रहलाजी बच गए सब लोग कहने लगे अब तो मर गया होगा सराव की पार्टी करो पार्टी करो भहिया राक्चस लोग पीने लगे बोटल पर बोटल पर जब हवा अगनी जब सांत होई और देखा के देखते हैं होलका को निकाले होलका तो होली हो गई प्रेलाज जी बच करके आगए अब जो प्रेलाज जी के मित्र हैं उसे राख को लेकर के और माराज तिलक करते हैं तो आज भी परफपरा है कि जो गुलाल लगाते हैं माथे पर समझ लो वो प्रेला जी के दोस्त हैं जो थोड़ा रंग लगाते हैं खुशी में प्रेला जी को खुशी में तिलक कर रहे हैं एक माला दीजिए बुआ जी को पेना दोते हैं को वुआ जी को खुशी तो दोते हैं तरिजिए सुशा में प्रेला जी को खुशी में जा थे जिए बड़ी बरेम न लिए हैं बगवान के वजन में तो लेंके जया की प्रेल्ड है संत रूप हैं, विलकुल साथ्वी संत रूप हैं, ओहो हमारे संत वगवान देवदाज जी आए हैं, सभी लोग दर्शन करें, देवदाज स्वावा महराज पदार हैं, नागा जी महराज हैं, आप विरक्त संत परिशद, विरक्त वश्नव परिशद, नागा जी महराज की ज अबलगड में विराजते हैं जनका द्वारी का धाम बड़ा ही सुन्दर आश्रम है श्री देवदाश जी महाराज जी पदारे एक बार जोड़दार थाली बजा दीजिए अच्छी से बावा महाराज जी आते हैं तो बड़ा सम्मान आई जी बावा महाराज को बड़ाज को संत आते तो कथा में आनंद बढ़ जाता है अब आप प्रेम से कथा सुनिए बंदों भोल का जल गए प्रेलाज जी आए बाहर अब तो प्रेलाज जी को डाटने लगा या कहने लगा दुस्ट तेरी रक्षा कर रहा है वो कहां है दुर्वनीत बंदात्मन हे खुलबेद कर इसलिए फृतữ जगे मेरा भगवान सरवत्र है बस प्रेलाज जी नका सरवत्र है वेइन खम्में में है प्रेलाज जी के प्रेलाज जी टें सब जगें कहां मुझमें तुझमें1,000,000,000,000,000 बागवत में लेकाई इसने मुक्का मारा खंबे में क्या मुक्का मारा अब भगवान कहां बोले जहां भक्त की हां भगवान वहां भक्त ने कह लिया तो है और जैसे मुक्का मारा खंबे में ऐसा मुक्का मारा खंबे में कि उस खंबा फटा नरसंग भगवान प्रगट हो इसके इसके हाथ से तलवार चूटी डाल गरी और गदा लेकर के दोड़ा भगवान ने गदा का जवाब गदा से दिया और ठाकुर जी पकड़ करके और बैठ गए महाराज बीच देली पर बैठ गए और इसको अपनी गोदी में विठा लिया और भगवान कहने लगे अरे दुष्ट इरन नकशिपो आज तुझे मारूंगा में प्रभू का रूप बड़ा विचित्र है बंदो जो जैसा बर्दान मांगा वैसा ही रूप है ब्रमा जी ने कहा इसको बर्दान वो उन सब बर्दानों की रक्षा करने के लिए गर्दन से नीचे तो मनुष्य का रूप और गर्दन से उपर शेर का रूप है नर सिंग कहते हैं नर सिंग और वहां भागवत में लखाएं नर सिंग क्री है कृष्ण वाला जो कृष्ण में रिकार है नर सिंग नर सिंग नर भी हैं सिंग भी है या नरों में जो सिंग के समान है वो नर सिंग है ऐसे भगवान हमारे स्रीहरी आज बंदू बड़ा सुन्दर रूप लेकर के दरहरी रूप लेकर के और अपनी गोद में लिटा लिया इस एरन किस्ट को बीच देली पर बैट गे और कहने लगे मैं तुझे मारूंगा चोड़ूंगा नहीं ये कहता है प्रभू मुझे आप नहीं मार सकते क्योंकि मैंने बरदान मांगा है विदाता ब्रह्मा जी से आप मुझे नहीं मार सकते बगवान बोले तुने क्या बरदान मांगा है बोले मैंने बरदान मांगा कि उपर या नीचे नहीं मरूंगा भगवान बोले देखले तु ना उपर है न नीचे है मेरी गोद में है ना उपर नीचे है इसके जैसा बुद्धी मान कोई नहीं तो भगवान भी इससे बड़े बुद्धी मान है सारे बरदानों को काटते हुए इसलिए यह प्रसंग हमको सिक्षा देता है कि भगवान में बुद्धी मत लगाओ मन लगाओ मन लगना चाहिए भगवान में बुद्धी संसार में लगाओ हमको कैसे जीना है कैसे संसार में मन मत लगाओ मन परमात्मा में लगाओ इरन कश्यपू ने बुद्धी लगाई सु सिकार हो गया भगवाpants नक safety рек ऊपर नीचे नहीं मरेगा पर तुद बीक में मेरी गोदि में है ता रधू में बाहर भीतर नहीं मरूंगा ब्रह्मा जी से मंगा व्रधान भगवान बोले न बाहर न भीतर है देख ले तू न बाहर न भीतर है बीच देली में है ये बीच देली पर हम लोग हिंदु लोग दीपक जिलाते है सायंकाल को क्योंकि देली नरसंग भगवान का आसन है देली पर छोटे बच्चों को नहीं बिठाना चाहिए गंदगी कर दें तो गया के गोवर से लीपना चाहिए और नरसंग जेंती के दिन प्रतेक हिंदु को अपने घर की देली पर नरसंग भगवान का पूजन करना चाहिए जो रोज सायंकाल को कहते हैं दीपक जिला के ए नरसंग भगवान ए घर आपका इस देली पर आप विराजे हैं उनके घर में कैसा भी भूत प्रेट बादा सब खत्म हो जाती है क्योंकि जान नरसंग भगवान है बहां बताईए साधारन भूत प्रेट कैसे रह सकते हैं भगवान न कहीं मारूंगा प्रभू मैंने बरदान मांगा आदमी या जानवर किसी से नहीं मरूं भगवान कहते हैं भगवान कहते हैं हाँ ठाकुर जी कहते हैं मुझे देखो मैं ना तो जानवर हूं और ना ही मनुष्य हूं मैं ना जानवर हूं ना मनुष्य हूं मैं तो मुझे देखो मैं जानवर का भी रूप है, मनुष्टी का भी रूप है, नर्भी हूं सिंगू, ये कहता है प्रभु मैंने बर्दान मांगा था अस्त्र सस्त्र से, भगवान बोले सस्त्र लेकर नहीं आया, नाकुल से पेट फाड़ूंगा, प्रभु मैंने बर्दान मांगा था बारे मैनो में नहीं बरूंगा घ् bisण किसी किसी के आत्मा में नहीं उनाउन और भगवान ने अब वो अपने दोदों हाथों के लंबे लंबे नाखुनों से हिरन कश्वू के पेट में डाब दिया पीच से अलग करके दूर फैक दिया ऐसा क्रोध आने लगा रशिंद भगवान को कौन वंदू उस क्रोध में भगवान के सामने आए जो भी आता है ऐसी गर्जना लगाते हैं माराज के वह डर के भाग आता है एक देवता बोला भहिया भहिया ऐसे क्रोध में कौन जाए भगवान के आगे कौन भगवान के क्रोध को सांत करें तो ऐसे में कहा करनों चाहिए बोले पती देव जब ज़्यादा गुस्सा करें तो पतनी को बलानों चाहिए पतनी बुरो नहीं मानियों भईयों ऐसे बोल रहा हूं मैं तो ये बोले पती लोग ड़ते हैं तो क्या करें बोले नाराइण भगवान की पत्नी को बलाओ नसंग नाराइण ही है लक्षमी महिया के आगे बेकुंट मे चलो माते जल्दी तुमको बला रहे हैं लक्षमी महिया बड़ी लंबी साड़ी पेन करके आई सोले शंगार करके हाथ में आरती का थाल ले करके आई बोले देखती हूं मेरे भगवान कैसे गुस्सा कर रहे है और जो आई नसंग भगवान के आगे लक्षमी एक यूद और ऐसे लगाई के लक्षमी ने दूसरी सांस बेकुंट में जाके लिया और देवताओं को डाट के कहती अरे मुर्ख देवताओ ये मेरो पती है या सेर बावा ये कई खा जाता मुझे तो कह रहे के मेरो पती मेरो तो अरे पती मेरे सांता कारम भुजग सेनम तो सांता सोने के बाद भी सांता का रहें यह सेर जो सो रूप लेवे वारो मेरो पती नहीं है अब प्रहला जी आए प्रहला जी को गोद मेश बिठा लिया और नर सिंग भगवान कह रहे है क्या कह रहे हैं प्रभु बोले प्रभु प्यारे प्रिय को मलते हारे अंग असुरने मारे मम नाम एक गाने में गिरीते गिराए फुन जल में डुबाए हाए अगनी में जलाए कमीरा कीन सताने में और से लगाएं लपटाएं कहें बार बार करुणा स्वरूप बने करुणा दिखाने में और मंजल मुकार विंद चूम चूम कहें प्रभु क्षमा करो पुत्र मोहे देर भई आने में ये बिठा ये प्रेलाद तुमने हर क्षण मेरा नाम गया पर फिर भी मेने आने में देरी कर दे मेरे पुत्र मुझे क्षमा करना प्रेलाजी केते हैं प्रभू आपने सब जगे मेरी रक्षा की मैं मानता हूँ कि मेरे पिताजी ने मुझे बहुत कष्ट दिया परहे जगदीस्वल जगन नेंता अकल कोट परमान डाद पती आपने सब जगे मेरी रक्षा की भगवान ने का प्रेला कुछ मांगो प्रेला जी केते हैं मुझे कुछ नहीं चाहिए प्रभू बस आप भगवान में आपका शेवक्त भक्त और भगवान के बीच में ये मांगने वाला रिस्ता का से आया प्रभू कुछ नहीं चाहिए मुझे भगवान ने का अपने पिता क अंतिम संसकार करो प्रहलाजी और उसके बाद एक मनवंतर का राज में तुमको देता हूं ऐसा अनंत आसिरवाद दे करके नरसिंग भगवान बार बार किरपा वर्षा करके और अंतर ध्यान हो जाते हैं बोलिए नरहरी भगवान की जल्षी पहलाजी महराजी की जल्षी और वंदुओ घड़ी आज भागती जारी है भगवान का जन्मोत सब भी करना है पर उससे पहले हम चाहते हैं कि 10-20 मिनिट आप लोग जल्षी पान आदी कर लें और दूसरे सत्र में आपको भगवान के जन्म आदी की किता सुनाई जाएगे प्रहलाजी का पावन्चरितर आपने सुनही लिया है तो थोड़ी रहर आप लोग एक बजन गाले जिए छुटा सा और जल्पान आदी करके आएंगे 10-20 मिनिट में पुरे करम में सदालीन था करी रामा यण तैयार लेकर नाम तिरा करी रामा यण तैयार लेकर नाम तिरा अजी हो गए भवसे पार लेकर नाम तिरा करी राम में तुर्पद दुलारी बढ़ गया चीर अपार लेकर नाम तिरा बढ़ गया चीर अपार लेकर नाम तिरा हो गया भव से पार लेकर नाम तिरा हो गया भव से पार लेकर नाम तिरा मीरा गिरदर नाम पकारी बिश अमरत कर दिया मुरारी बढ़ गया चीर अपार लेकर नाम तिरा हो गया भव से पार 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 लेकर नाम तिरा हम हो गए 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 हो लेकर नाम पे राव लेकर नाम पे राव लेकर नाम पे राव बोल ये जगदीस्वर भगवान की जै हिस्ती राधी दस वीस मिनिट आप लोग भी जल्पा ना दे कर लें फिर कथा अपना हुआ जो भी आप लोगे हैस्वरों कुल्हाजो कभो ना चोटे है सबरों तुलवा जो कवरों न चोले है समाच जुलवा जर्वा हून तुले अचले सोहाज की बंदिया लगाद हचले सोहाज की बंदिया लगाद मुझे श्याम सुंदर की तुलवा जर्ण तुल श्याम सुनदर की तुलवा जर्ण तुल हायती वरुचनरी जो रगनाही छूटे आज मेरी मौतियों से मांग भरादो मुझे शाम संदर की खुलहत बरादो आओ मेरी सक्यों मुझे महदी रगादो मुझे शाम संदर की दुलहत बरादो मुझे शाम संदर की खुलहत बरादो मेरी शाम संदर की खुलहत बरादो मुझे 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 शाम संदर की खुलहत बरादो अले रुक्मनी रबन भगवान की जय अब आप लोग दर्सन कर रहे हैं थोड़े यह जो बच्चे हैं ना ऐसे हो जाए वो पीछे हमारी माता है यह नीचे खड़े होके वीडियो फोटो बना लो बेटा नीचे बेटके बना लो जो फोटो फोटो केचे नीचे बेटके तो पीछे वाले लोग भी सम देख लेंगे और फोटो वीडियो बनाना तो थोड़े दूरो के बना लो सबको दर्सन अब देखिए रुक्मनी जी पहले माला पहनाएंगी बरमाला होए न आज कल बहुत पहले किये बरमाला तो रुक्मनी जी पहला पहनाएंगे फूल हात में ले ले लेजी आप लोग और पहले रुक्मनी जी फर कश्नु आप लोग फूल माला फूल छोड़े उपर बढ़वान माला पहला थी थाली बजाएंगे बढ़िया वाली अरे थाली की गढ़गणाट वनी जैयावी सहीनी बजवाल बढ़िया बोल ये द्वारिका धीत रदवान की स्री रुक्मनी नमण बढ़वान की आज के आनंद की अब भया रुक्मनी वाले कोने ये मेंत जी महराज और हमारे येजमान जी दोनो जो हैं बढ़िया बढ़िया नोट नकाल के उकर रहें काका है नोचावर अबारे संगीत आले कलाका लोग बेटे हैं ब्रामण देवता खड़े इनकुद्धे उकर रहें तरह मुँद्धे ये सिर्षाइ संगीत मेरी भी बिगड़ी दाती है मेरी भी भी बिगड़ी दाती है कुल्माराओ दाती हो उप पांगा पंकारगड़ी है पांगा दॉप पंकारगड़ी आते है आश्रेग के दोरा हो जाए जहारा, बनारा पुम्धे तोछे और इक उझेड़ी तो आप आप ऊपिए आप नारा के लग्रतक लाइन विष्वरा वो जाए इस्ट पार जप्लगुबर की रज़ ज़ों पर विष्वरा हो जाए कर दो दो कर दो कर दो दो जाए ये श्रीराम का मंदिल दे जे अए, जे जे ऑट